अस्सलाम वालेकुम। आज का जो व्लॉग है ये आउटडोर का नहीं मैंने बनाया क्योंकि ऑफ डे है तो इस वजह से मैं सोच रहा था कि कोई इंफॉर्मेशन DQ UK वाला जो चैनल है उसमें मेंशन कर सकूँ ताकि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी पैदा हो। वीज़ा कैटेगरी से रिलेटेड या प्रोसेसिंग टाइम से रिलेटेड आप काफ़ी ज़्यादा पूछते हो। करंटली जो स्टूडेंट्स हैं उनके मैसेजेस वगैरह आते हैं, वो पूछते हैं कि हमने यूके का स्टडी वीज़ा को अप्लाई करना है तो उसमें क्या क्राइटेरिया होगा, किस तरह अप्लाई होता है। मैं आपको जस्ट बेसिक बेसिक चीज़ें बताऊंगा, उसके बाद आप चाहे तो ख़ुद भी अप्लाई कर सकते हैं या आप जिससे भी अप्लाई करवाएंगे आपको समहाउ नॉलेज हो जाएगी कि आपने क्या क्या करना होता है। जब भी आप किसी कंसल्टेंट के पास जाते हैं और आप उसे कहते हैं कि स्टडी मुझे वीज़ा चाहिए स्टडी का, ठीक हो गया, यूके में मैंने जाना है, तो मेन इंटेंशन स्टूडेंट्स का ये होता है कि पहले वहाँ पर हम पहुँच जाए, किसी भी फैकल्टी के अंदर हमें जॉब वगैरह, ओ सॉरी जॉब कह रहा हूँ, किसी भी फैकल्टी के अंदर जो है हमें लाइक वीज़ा वगैरह मिल जाए, एडमिशन वगैरह हो जाए, वहाँ पर जाकर आप स्विच कर जाएंगे कहीं से भी जाकर। तो उस सिलसिले में आप सबसे पहले जो यूनिवर्सिटी होती है जिसके सबसे कम आप कह सकते हैं कि फ़ीस वगैरह होती है, आप उसको ढूंढ रहे होते हैं, या फिर जो इनिशियली जो फ़ीस होती है जिसको इनरोलमेंट फ़ीस बोला जाता है इसकी कम होती है, आप वो ट्राई करते हैं कि वो चीज़ हमें मिले ताकि हम वहाँ पर एंट्री तो एक दफ़ा हमारी हो जाए, उसके बाद आप किसी न किसी तरीके से मैनेज कर सकें। तो जब भी आपने स्टडी वीज़ा को डील करना होता है तो इसके अंदर जो आप कह सकते हैं कि एफ एस सी तक जो है उनके सेवेंटी परसेंट जो है होने चाहिए, और यानी कि प्री एजुके प्री ग्रेजुएशन जो जिसको बोला जाता है उसमें आपके जो नंबर वगैरह है वो सेवेंटी परसेंट होने चाहिए, और पोस्ट ग्रेजुएशन जो कि बैचलर से ऊपर की डिग्रीज होती है उसमें सिक्सटी परसेंट आपके हों तो आप एलिजिबल होते हो अप्लाई करने के लिए। इस सिलसिले में अकेडमिक जितना भी आपका रिकॉर्ड होता है ए टू ज़ी आपको अपने कंसल्टेंट को या अपने एजेंट को आ, आपको भेजना पड़ता है। वो सबसे पहले तो इसका असेसमेंट करता है कि आया कि आपका जो कोर्स है किस कोर्स में आप फॉल करते हो, वो कोर्स में फॉलिंग के बाद आपको जो फर्स्ट इनरोलमेंट की इनिशियली फ़ीस होती है उसके बारे में बताता है कि अगर आप आ, इसके लिए अप्लाई करते हो तो जो फर्स्ट इनरोलमेंट फ़ीस होती है उसके बारे में होता है। जब आप अपनी किसी भी एम्बेसी के अंदर एडमिशन वगैरह करवाते हो तो कुछ स्टार्टिंग में फ़ीस पे करनी पड़ती है, तो उसके बाद आपका जो है एडमिशन लेटर आता है तो उस सिलसिले में जो फ़ीस होती है वो आपको पे करनी पड़ती है। इसके बाद जो है असेसमेंट के बाद आपको वो मुकम्मल जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं कि आप किस तरीके से किस तरह आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अंदर आपको वो बताएंगे कि आपको आया कि जो भी कोर्स आपका सेलेक्ट उन्होंने किया है उसके अंदर आपको लाइक ज़रूरत पड़ेगी, जो होता है इंग्लिश टेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी। तो ये सारे का सारा एक स्टडी जब प्लान आपका कंसल्टेंट बनाता है तो उसके बाद आप को पता चलता है कि आपने किस तरह अप्लाई करना है, किस तरह नहीं अप्लाई करना। तो वो आपको ऑप्शंस मुख्तलिफ दे देते हैं कि ये इस यूनिवर्सिटी की इतनी फ़ीस है, इनिशियली फ़ीस इतनी है, टोटल फ़ीस इतनी है, तीन चार ऑप्शंस दे देते हैं। उसके बाद जो होता है लाइक जो भी स्टूडेंट होता है वो उस पर बेस करता है कि वो किसकी तरफ जाता है, किसकी कौन सी फ़ीस वो पे कर सकता है, और उस फ़ीस पे करने के बाद जाकर आपका जो है वो वीज़ा का प्रोसेसिंग स्टार्ट होता है। जो वीज़ा का प्रोसेस होता है वो तकरीबन दो से तीन महीने के अंदर अंदर कंप्लीट हो जाता है। इसके अंदर अंदर जो आपका कंसल्टेंट होता है वो ए टू ज़ी आपको गाइडलाइन प्रोवाइड करता है कि किस तरह किस तरह आपने अप्लाई करना है। ठीक हो गया। तो जब आपका प्रोसेसिंग टाइम होगा उसके बाद आप यूके में जब विज़िट ट्रैवल कर लेते हैं तो उसके बाद जाकर आप जहाँ पर भी स्विच करना चाहें कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेन चीज़ होती है कि आपको बेटर किस्म का जिसके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज हो वो वाला आपको पर्सन मिले जो आपको स्टेप बाय स्टेप गाइडलाइन देता रहे। बेसिकली मैं ज़्यादातर जो केसेस हैंडल करता हूँ वो फैमिली वीज़ा से रिलेटेड है, Student visa से रिलेटेड वो मैंने कभी कोई केस किया ही नहीं है। ठीक हो गया। तो लेकिन मेरे पास करंटली काफ़ी लोग असेस कर रहे हैं और मुझे वो कह रहे हैं कि आप इस पर वर्क करें, तो इसलिए मैंने इनिशियली जो है वो वीडियो बनाना शुरू करूँगा। और मैं जब इनटेक का प्रोसेस आएगा, बायोमेट्रिक्स का आएगा, सबमिशन का आएगा, इनटेक्स होगी, उसके बाद जो आपकी प्री इनरोलमेंट होती है, तो उस बारे में थोड़ी आगाही आपको देता रहूँगा ताकि आपके लिए आसानी पैदा होती रहे। होपफुली ये वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।